UPSC की तैयारी करने वाले जो न्यू स्टूडेंट होते हैं, जो नया नया प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं, वो ये तो सोचते हैं कि एक प्री का एग्ज़ाम होता है, एक मेंस का एग्ज़ाम होता है, लेकिन वो ये नहीं समझते हैं कि कितने पेपर होते हैं, एग्ज़ाम का जो सेंटर होता है वो कहाँ होता है, कितने घंटे एग्ज़ाम होते हैं, एग्ज़ाम जो होता है उसमें गैप्स मिलता है कि नहीं मिलता है और कितने दिन में होते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं शिखा सिंह स्वागत करती हूँ UPSC Drishti Vision IAS में। फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन हिट कर दे। अब समय न गवाते हुए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, प्री जो होता है वो दो पार्ट में होता है। एक पेपर होता है जीएस का और दूसरा पेपर होता है सीसेट का, जिसमें सिर्फ पासिंग मार्क लाना होता है। प्री का जो एग्जाम होता है वो लगभग लगभग हर साल जून में होता है। उसके बाद तीन महीने का समय दिया जाता है, लगभग नब्बे से एक सौ दिन का। उसके बाद सितंबर में जाकर के मेंस का एग्ज़ाम होता है। मेंस जो होता है उसमें नौ पेपर होते हैं, जिसमें पहला रोज एसए का पेपर होता है, दूसरा रोज जी एस वन और जी एस टू का पेपर होता है, तीसरा रोज में जी एस थ्री और जी एस फोर का पेपर होता है और चौथा रोज जो होता है उसमें एक क्वालिफाइंग पेपर होता है कंपलसरी इंग्लिश, और दूसरा जो होता है वो जो भारतीय अनुच्छेद में जो भाषा है उसमें से कोई एक भाषा जो आप सेलेक्ट किए रहेंगे उसको आपको देना होगा। और पांचवा रोज जो होता है वो ऑप्शनल का पेपर होता है। ये मेंस का जो सारे एग्जाम होते हैं वो दो शिफ्ट में होता है, पहला नौ से बारह और दूसरा जो होता है वो दो से पाँच होता है। बीच में दो घंटे का ब्रेक दिया जाता है, उसमें आप रिवीजन कर सकते हैं, आराम कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। और एग्जाम का जो सेंटर होता है वो पूरे ऑल इंडिया में होता है, वो UPSC डिसाइड करता है कि आपका सेंटर कहाँ होगा। मेंस का जो एग्जाम होते हैं वो दो सप्ताह में होते हैं। पहला सप्ताह में आपका essay paper G S one, G S two, G S three और जी एस फोर पेपर होता है और सेकेंड वीक जो होता है उसमें आपका कंपलसरी इंग्लिश और जो लैंग्वेज का पेपर होता है उसके साथ ऑप्शनल पेपर का एग्जाम होता है। वीडियो को देखने के लिए दिल से धन्यवाद। यह वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा वो कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।